दोस्तों क्या आप जानते हैं हमारा नेशनल फ्लैग कौन सा है अभी आप बोलेंगे सबको पता है ये हमारा नेशनल फ्लैग है लेकिन दोस्तों मैं बता दू कि ये तो हमारा नेशनल फ्लैग है लेकिन सिर्फ ये हमारा नेशनल फ्लैग नहीं था क्योंकि हमारा जो पहला न 1906 में बनाया गया था, उसके बाद 1907 में था, ये 1917 में, ये 1921 में और 1931 में ये उसके बाद आजादी के समय 1947 में इस flag को हमारा national flag बनाया गया अब इस विडियो को देखिए कि कैसे हमारे देश का flag मिटी और कुरेदान में गिरा हुआ है साल में एक दीन सिर्फ हम इस फ्लैग को पूछते हैं उसके अगले दिन ही कोई फेक देता है तो कोई जला देता है मेरी एक ही गुजारिश है दोस्तों उन सब सो कॉल्ड सोचल इंटुएंटर से जो आज इस फ्लैग को यूज करके रील्स बनाके पैसा कमाना हो गया है तो उस फ्लैग को कल फेक मत देना क्योंकि आजाद भारत के इस जंडे को बुलंद करने के लिए हमारे कई क्रांतिकारी शहीद हुए है तो ये फ्लैग हम सबसे बहुत कीमती है मैं आपको बताता हूँ हमारे तिरंगे को डिस्पोज कैसे करते है डिस्पोज करने के लिए दो मानियत तरीके हैं दफन करना या जलाना बर्यिंग और बर्निंग दफन पहले फ्लैग को फोल्ड करके और एक लकडी की बॉक्स में रखने के बाद उस बॉक्स को दफन किया जाता है और कुछ देर मौन रखना होता है बर्निंग एक सुरक्षित स्थान अच्छे से साफ करने के बाद आग जलाएं और फ्लैक को फोल्ड करके अच्छे से आग की लपटों के बीच में रखें और ये सब संपूर्ण एक निजी जगा में किया जाता है दोस्तो प्लीज सबस्क्राइब करके हमें उस काबिल बनाईए कि हम और भी जरूरत मन्त की सहायता कर सकें